Hello guys, neet के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, ओके, और इसे केयरफुली देखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करिए। क्वेश्चन नंबर 78, इसमें देखिए क्या दिया हुआ है, which of the following statements is correct. Okay, अब ऑप्शन दिया हुआ है ए बी सी डी करके तीन, अ, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए में देखिए क्या लिखा हुआ है, ovules are not enclosed by ovary wall in gymnosperms. Okay, यानी आपको इसमें से क्या करना होगा, करेक्ट चेक करना होगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो है वो करेक्ट जा रहा, ठीक है, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट, ठीक। चलिए 79 देखिए क्वेश्चन, सेलेक्ट द मिसमैच, और इसमें मिसमैच चेक करना होगा, सेलेक्ट करना होगा। तो ऑप्शन ए में दिया हुआ साइकस और इसके सामने जो दिया हुआ है ये, अ, डायोसियस होता है, हाँ सही है, लेकिन इसमें मिसमैच चेक करना है, यानी गलत जो चेक, ठीक है ना, इसमें मिसमैच जो है उसको चेक करना है। साल्विनिया हेट्रोस्पोरस ये भी होता है, इक्विसिटम होमोस्पोरस ये भी सही है, तो बचा जो उसको आप करेक्ट कर लीजिए, यानी पाइनस डायोसियस, ये कंडीशन गलत है, तो इसको करेक्ट करना है, ठीक है, इसको ठीक करना है। चलिए आगे क्वेश्चन 80, क्वेश्चन नंबर 80 देखिए, conifers are adapted to tolerate extreme environmental conditions because of, क्यों भाई कोनिफर्स जो अडॉप्ट करते हैं, टॉलरेट करते हैं, वो भी एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में कर जाते हैं, इसका रीज़न क्या होता है? तो इसका रीज़न होगा क्या, क्योंकि उसके पास जो, आ, स्टोमेटा होता है ना, वो उसका, आ, आ, मतलब जो, आ, स्टोमेटा जो होता है वो चारों तरफ से वो लीफ के अंदर तो होता है, लेकिन उसके थिक होते हैं उसके, आ, क्यूटिकल्स खास करके, ठीक है, और स्टोमेटा तो पाया जाता है उनके अंदर भी, ठीक है। चलिए तो इसको भी कर-, करेक्ट कर सकते हैं, कौन सा, थिक क्यूटिकल, इसमें ऑप्शन करेक्ट जाएगा। यहाँ पे देखिए स्टोमेटा भी दिया है, लेकिन यहाँ पे सुपरफिशियल स्टोमेटा दिया हुआ, तो इसलिए गलत हो जाएगा, ये, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। ब्रॉड हार्डी लीव्स हार्डी तो नहीं होता इतना, ब्रॉड नहीं होता क्योंकि कोनिफर्स टाइप के जो होते हैं वो थोड़ा पतले लीव्स होते हैं, ठीक है। प्रेजेंस ऑफ वेसल्स नहीं, तो ये गलत हो गया। एक्सट्रीम इन्वायरमेंट के लिए कौन सा जाएगा, थिक क्यूटिकल होता है। ओके, तो ये ज़रूर लिखिएगा। आगे ऑप्शन ये करेक्ट जाएगा सी का, ठीक है, 80 का सी करेक्ट। 81 का देखिएगा, सेलेक्ट द करेक्ट स्टेटमेंट। अब इसमें क्या करना है, स्टेटमेंट को करेक्ट करना है, उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है, जो करेक्ट होगा 81 में। तो ए ऑप्शन दिया हुआ sequoia is one of the tallest trees, सही है, है ना, सबसे बड़ा माना जाता है, इसको करेक्ट करिएगा। सबसे लंबा, सॉरी, सबसे लंबा ट्री होता है सिकोया, ठीक है। ये किसका होता है, ये बड़ी, अ, मतलब हिली रीजन पे खास करके पाया जाता है ये, ठीक है। चलिए आगे, अगर आप, अ, नए देख रहे हो वीडियो, ठीक है, नए जुड़े हुए हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकॉन भी दबा लें, ठीक है, और अपने दोस्तों में भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ओके, चलिए क्वेश्चन 82 देखिए, क्वेश्चन नंबर 82, in which of the following gametophyte is not independent free living. तो टेरिस, पाइनस, फ्यूनेरिया, मार्केंशिया, इतने ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से कौन सा जाता है, पाइनस जाता है। पाइनस एक तरह का क्या होता है, जिम्नोस्पर्म का एग्जाम्पल है, तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा 82 का, ठीक है। चलिए 83 देखिए, read the following 5 statements A to E and select the option with all correct statements. ठीक है भाई, इसको रीड करिए, ए से लेकर के ई तक का जो स्टेटमेंट दिया हुआ है, स्टेटमेंट्स सारे, और उसमें क्या करना है, करेक्ट स्टेटमेंट को, ऑप्शन को सेलेक्ट करिए। ठीक, तो A B C D E करके दिया हुआ है, सारे पढ़िए, उसके बाद में उसको समझिए कौन सा है। ठीक है, चलिए देखिए, option A, mosses and lichens are the first organisms to colonize a bare rock, सही है, ऑप्शन ए करेक्ट जा रहा है इसमें से। ठीक है, जो ए वाला दिया हुआ है, ए के लिए लाइन दिया हुआ है, और भी हो सकते हैं।
बी में क्या दिया हुआ, Selaginella is a homosporous pteridophyte, नहीं गलत है, हेट्रोस्पोरस होता है, ठीक है, तो ये गलत हो गया। फिर आ जाइए, इसको रॉन्ग कर दीजिए, ठीक। चलिए सी देखिए, coralloid root in Cycas have V A M, नहीं ये भी गलत हो गया। आगे डी में देखिएगा, main plant body in bryophyte is gametophytic where whereas in pteridophyte it is sporophytic, सही है ना। मेन प्लांट बॉडी जो ब्रायोफाइट्स में होते हैं वो गैमेटोफाइटिक होते हैं, और स्पोरोफाइटिक प्लांट किसके लिए, बॉडी किसमें होता है, टेरिडोफाइट्स में। तो ए मिल गया, डी मिल गया, ऑप्शन चेक कर लीजिए, पहले ही मिल रहा है, ई भी करेक्ट हो जाएगा, यानी ए और डी दो करेक्ट जा रहा है, तो ऑप्शन ए करेक्ट दिख रहा है, यही करना है, ठीक है। ई भी चेक कर सकते हैं आप, in gymnosperms male and female gametophytes are present within sporangia located on sporophyte, बिल्कुल सही है भाई, ठीक है। 83 का ए करेक्ट करिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 84 देखिए, 84, which one is wrong statement. आप इसमें से क्या चेक करना है, रॉन्ग स्टेटमेंट चेक करना है भाई, इसमें पता करिएगा चार ऑप्शन में से, ठीक है। चलिए ए ऑप्शन क्या दिया हुआ है, haploid endosperm is typical feature of gymnosperms. B में दिया है brown algae have chlorophyll A and C and fucoxanthin, fucoxanthin, ठीक है। चलिए गलत हो गया, दोनों ऑप्शन गलत है, ठीक है। और, हम्म, सी नंबर, सी ऑप्शन देखिएगा, इसमें दिया है archegonia are found in bryophyta comma pteridophyta and gymnosperm. नहीं भाई, आर्किगोनिया सब में कहाँ होता है, ठीक है, तो ये गलत हो गया है ना, क्योंकि हमको रॉन्ग चेक करना है, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया इस हिसाब से। एक्चुअली ऑप्शन वैसे अगर देखा जाए करेक्ट में तो ऑप्शन ए बी सी तीनों करेक्ट जा रहा, लेकिन क्वेश्चन में लिखा क्या है, रॉन्ग स्टेटमेंट इसमें से करना है ना, तो रॉन्ग हमें देखना है, तो ऑप्शन ए बी सी तीनों तो करेक्ट जा रहा है, बट यहाँ पे ये गलत हो जाएगा क्योंकि हमको रॉन्ग चेक करना है, रॉन्ग देखना है। तो म्यूकर हैज बाइफ्लैजिलेटेड जूस्पोर्स, ये गलत है, तो यही सही माना जाएगा क्योंकि हमको रॉन्ग स्टेटमेंट चेक करना है, ठीक है गाइस। चलिए आगे इस तरह से क्वेश्चन नीट में आने के ज़्यादा चांस होते हैं, इस तरह के अच्छे खासे क्वेश्चन आने के चांस होते हैं, तो इसको आप ज़रूर करेक्ट करिए, ठीक है। इस पर ज़रूर ऐसे टाइप में ध्यान दिया करें। चलिए 85 नंबर का क्वेश्चन देखिए। Question number 85, read the following statements. Statements type के क्वेश्चन खास करके आते हैं भाई एग्जाम में, ठीक है, अच्छे खासे। Read the following statements A to E and answer the question which follows them. देखिएगा कौन कौन सा जा रहा। इन liverworts, A में liverworts, mosses and fern, gametophytes are free living, B gymnosperms and some ferns are heterosporous, C sexual reproduction in Fucus, Volvox and Albugo is oogamous. The sporophyte in liverworts is more elaborate than that is mosses. Both Pinus and Marchantia are dioecious. How many, how many check करना, कितने हो रहा है सही, एक दो ये हो गया और एक ये भी सही है, तीन, तीन इसमें जा रहा है, यानी कौन सा इसमें ऑप्शन जाएगा ए थ्री, ठीक है। चलिए 86 देखिए, 86 का what is common in all the three Funaria, Dryopteris and Ginkgo, ठीक है। जिंकगो क्या होता है, जिंकगो जिम्नोस्पर्म में आता है, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, तो इसमें कॉमन चेक करना तीनों में क्या है। चलिए बताइए, पहला ऑप्शन क्या दिया हुआ है ए में, ए में दिया है presence of archegonia, archegonia Funaria, Dryopteris and ginkgo. हाँ आर्कीगोनिया भाई तीनों में होगा, ठीक है। तो 86 का पहले मिल गया ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ओके। चलिए आगे 87, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर वीडियो देख रहे हो, नए जुड़े हों तो, और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएँ, ठीक है। चलिए आगे question number 87, which one of the following is a correct statement. 87 option A में क्या दिया है, टेडोफाइट गैमिटो, गैमिटोफाइट है जे protonemal and leafy stage, correct देखना है तो गलत हो गया। 87 का ये गलत। In gymnosperm female gametophyte is free living, ऐसा कहाँ होता है।
Antheridiophores and archegoniophore are present in pteridophytes. ये क्या होगा? ये गलत हो गया। Origin of seed habit can be traced in pteridophytes. हाँ यहीं से होता है भाई ओरिजिन सीड का, डी करेक्ट होगा। ठीक है, 87 का डी करेक्ट हो गया। 88 देखिए, 88 का question, Cycas and Adiantum resemble each other in having. A option seeds, B motile sperm, C cambium, D vessels. Cambium तो गलत हो गया, सीड भी गलत हो गया, वेसल्स बचा क्या, बी बचा। 88 का बी करेक्ट जाएगा, मोटाइल स्पर्म्स। ठीक है, चलिए आगे 89, 89, read the following 5 statements A to E and answer as asked next to them. चलिए पढ़िए भाई, कौन कौन सा जा रहा है इसमें से। In Equisetum the female gametophyte retained on the parent sporophyte, in Ginkgo male gametophyte is not independent, sporophyte in Riccia is more developed than the Polytrichum sexual reproduction in Volvox is मस्त। हाँ, 89 का कौन सा जाएगा, 3 जा रहा है इसमें भी, तो नहीं नहीं एक ही 3 गलत हो गया तो एक ऑप्शन जाएगा ना। 89 का एक ऑप्शन करेक्ट जा रहा तो डी जाएगा। ठीक है, इसको करेक्ट करिएगा डी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नेक्स्ट देखिएगा आगे, क्वेश्चन नंबर 90 डायग्रामेटिक है थोड़ा, ठीक है, इसको अच्छे से केयरफुली देखिएगा। ऐसा डायग्राम एन सी ई आर टी में दिया होगा, एन सी ई आर टी के बुक में। ठीक है, एन सी ई आर टी अच्छे से केयरफुली पढ़िए, इम्पोर्टेंट है। ठीक, चलिए 90 क्वेश्चन नंबर 90 को देखिए। Explain the figures A, B, C and D. In which one of the four options all the items A, B, C and D are correct. अच्छा, ए में कौन सा है? तो ए वाला जो लग रहा है ये सेलाजिनेला का है, तो सेलाजिनेला में ए का सेलाजिनेला, ठीक है। बी है इक्विसिटम, ये इक्विसिटम है, और सी वाला लग रहा है साल्विनिया, साल्विनिया हो गया ये, और जी ये तो जिंक जिम्नोस्पर्म का जिंक गो हो गया, जिंक गो, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन जा रहा है भाई करेक्ट ऑप्शन मिला दीजिए। ए सेलाजिनेला, बी इक्विसिटम, कहाँ मिल गया, सी ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है। साल्विनिया और जिंकगो, डी में जिंकगो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 91 देखिए, which one of the following is a vascular cryptogam. Crypt का मतलब क्या होता है, छिपा हुआ, ठीक है, cryptogam. Which one of the, which one of the following is a vascular cryptogam. 91 का कौन सा जाएगा, खास करके इक्विसिटम में आएगा, तो इसको डी करिएगा, ठीक है, 91 का। चलिए इन 92 में देखिए, in which one of the following male and female gametophytes do not have free living independent existence. तो सिट्रस जाता है भाई इसमें से, सिट्रस भी जाएगा, ठीक है। चलिए 93 का देखिएगा क्वेश्चन, 93 में क्या दिया है, in gymnosperm, in gymnosperms the pollen chamber represents, क्या रिप्रेजेंट करता है भाई, ए ऑप्शन में दिया है a cavity in the ovule in which pollen grains are stored after pollination, ठीक है। ऑप्शन बी देखिए, an opening in the mega gametophyte through which the pollen tube approaches the egg, नहीं। द सी देखिएगा, the microsporangium in which pollen grains develop, ये वेरी गुड, ये सही है, ठीक है। 93 का सी जाएगा करेक्ट ऑप्शन, ठीक। चलिए question number 94, flagellated male gametes are present in all the three of which one of the following sets. तो 94 का देखिएगा, हम्म, ए में दिया जाइग्निमा, सेप्रोलिजिनिया एंड हाइड्रिला, ये नहीं जाएगा।
Fucus Marsilea and Calotropis B में दिया हुआ नहीं, सी रिक्सिया ड्राइव साइकस, हाँ 94 का सी करेक्ट करिए, ठीक है। यहाँ क्योंकि फ्लैजिलेटेड मेल गैमेट्स के बारे में पता, ठीक है। चलिए 95, which one of the following pairs of plants are not seed producers? कौन सा सीड प्रोड्यूसर्स नहीं है? Fern and Funaria, Funaria and Ficus, पहला ही मिल गया भाई 95 का ए करेक्ट करिए, ठीक है। 96 देखिए, which one of the following is a living fossil? Living fossil कौन माना जाता है? साइकस को, ठीक है। अच्छा हाँ, अगर एनिमल किंगडम की अगर क्वेश्चन होता है यहाँ पे, which one of the following is a living fossil, और ऑप्शन में किंग क्रैब दिया होता या लिमुलस, लिमुलस किंग क्रैब दिया होता, तो लिमुलस को ऑप्शन करेक्ट करना, ठीक है। अगर वो होता तो उसको करेक्ट करते हैं, तो वहाँ कुछ और एनिमल्स के दिए होते हैं, ओके। यहाँ प्लांट की बात है तो यहाँ पे साइकस जाएगा, ठीक है। चलिए इतना हो गया। 97, क्वेश्चन नंबर 97, इसमें देखिए, which one of the following is categorized under living fossils? 97 का कौन सा जाएगा? अभी आया था ना ऐसा टाइप का, साइकस हो गया, ठीक है, बी करेक्ट हो गया। 98, Cycas has two cotyledons but not included in angiosperms because of. हाँ, साइकस में टू कॉटिलेडन अगर होता है तो इसको एंजियोस्पर्म में क्यों नहीं कंसिडर किया जाता है, बताइए। अरे भाई, उसके पास जो ओव्यूल होता है वो नैक्ड होता है, और, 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 और तो और, आ, सीड जो होता है ना, सीड कोट नहीं बनता उसके ऊपर, ठीक है, तो सीड भी नैक्ड होगा, ठीक है। ओव्यूल मैच्योर होकर के सीड का फॉर्मेशन करता है ना, तो ऑप्शन कौन सा जाएगा? 98 का ए, ए करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए 99 देखिएगा, in which of the following would you place the plants having vascular tissue lacking seeds? 99 का टेरिडोफाइट्स ए जा रहा है करेक्ट, टेरिडोफाइट्स, ठीक है। क्या, क्यों, क्यों, क्यों ऐसा क्यों? वैस्कुलर टिश्यू लैकिंग दिया हुआ ना, वैस्कुलर टिश्यू लैकिंग सीड्स, ठीक है।
चलिए उसमें सीड कहाँ होता है? जिम्नोस्पर्म में तो सीड होगा, ठीक है। और एल्गी और ब्रायोफाइट्स में वैस्कुलर टिश्यू होता ही नहीं है, तो ऑप्शन ए करेक्ट जाएगा, ठीक है। चलिए हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन देखिए भाई, the endosperms of gymnosperm is, कैसा है? The endosperm of gymnosperm is, हाँ कैसा होता है भाई? जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है वो किस टाइप का होता है? तो अगर यहाँ पे देखा जाए सेल के बेसिस पे दिया होगा, डिप्लॉयड दिया है, पॉलीप्लॉयड दिया हुआ है, ट्रिप्लॉयड दिया हुआ है, हैप्लॉयड हो दिया हुआ है। तो एंडोस्पर्म जो होता है जिम्नोस्पर्म का वो होता है कैसा? हैप्लॉयड, तो एन नंबर, ठीक है, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। वन हंड्रेड वन, एक सौ एक का देखिए, which one of the following statements about Cycas is incorrect. Cycas के लिए कौन इनकरेक्ट होगा? तो गलत इसमें चेक करना है साइकस के लिए। ऑप्शन ए के दिया हुआ है it has circinate vernation, B it xylem is mainly composed of xylem vessel, B correct करिएगा, ठीक है। चलिए एक सौ एक हो गया, एक सौ एक का भी। अब एक सौ दो नंबर का क्वेश्चन चेक करें, केयरफुली रीड करिए, वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट भी कर सकते हैं आप, ठीक है। कमेंट करें किस टाइप का आपको वीडियो चाहिए, ज़रूर कमेंट करें, किस चैप्टर पे, किस टॉपिक पे। चलिए एक सौ दो क्वेश्चन नंबर एक सौ दो देखिए, transfusion tissue is present in the leaves of, तो पाइनस, ड्रायोप्टेरिस, साइकस, इसमें से कौन सा, और डी पे बोथ ए एंड सी दिया हुआ है, तो ऑप्शन कौन सा जाएगा, कौन सा जाएगा भाई? इसमें से पाइनस भी जाएगा, साइकस, यानी D, both A and C correct होगा, ठीक है। चलिए क्या हुआ यार, क्या हो रहा है इसमें, चलिए कोई बात नहीं। नेक्स्ट एक सौ तीन, एक सौ तीन में देखिएगा question, multicellular branches, rhizoid and leafy gametophytes are the characteristic, characteristics of. One hundred three का देखिएगा, सम ब्रायोफाइट्स, खास करके ब्रायोफाइट्स में होता है ना, तो ऑप्शन ए करेक्ट करिएगा इसका। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 104 देखिए, the smallest plant family gymnosperm has how many species. इसमें 900 के नियर अबाउट आता है तो डी करेक्ट करिएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 105, A gymnospermic leaf carries 16 chromosomes. The number of chromosomes in its endosperm will be, कितना हो जाएगा भाई? तो एंडोस्पर्म में हैप्लॉइड होता है, ठीक है, 16 का हाफ हो जाएगा, 16 का हाफ कर दीजिएगा, ठीक है। क्या हो रहा है यार, हम्म, इसमें ये करेक्ट करिएगा, हम्म, इसमें 102 का डी, 103 का क्या बताया था ब्रायोफाइट के लिए ए, 104 का डी हो जाएगा, 900 का, हाँ 105 का 16 दिया हुआ है मान लो क्वेश्चन में क्रोमोसोम, ठीक है। Number of chromosome in its endosperm will be, endosperm कैसा होता है, हैप्लॉइड होता है, ठीक है, हैप्लॉइड। और हैप्लॉइड को किससे डिनोट करते हैं, ये होता है, आ, टू एन का हाफ होता है, यानी इसको डिनोट करते हैं एन से, ठीक है। ये क्या है, 16 जो क्रोमोसोम का दिया हुआ कैसे कंडीशन होगा, ये मान लो डिप्लॉइड कंडीशन हो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एन के जगह पे हाफ करेंगे, यानी सिक्सटीन अपान टू कट के आ जाएगा कितना, 8, ठीक है। यानी हैप्लॉइड में क्या होता है, हाफ नंबर हो जाता है क्रोमोसोम का। तो 105 का क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। इसको ज़रूर देखें, ठीक है, क्लियर है। अगर समझ में नहीं आया होगा तो कमेंट में ज़रूर डाल दें, ठीक है। चलिए वो 106 का देखिए, in Pinus the wings of the seed develops from, इसमें ऑप्शन दिया हुआ है ओवलीफेरस स्केल, ये करेक्ट जाएगा, ठीक है। और 107 का क्वेश्चन नंबर देखिएगा, which one which one is the most advanced from evolutionary view point. Evolutionary के व्यू व्यू से देखा जाए अगर उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, तो सबसे ज़्यादा एडवांस कौन माना जाता है? तो सेलाजिनेला नहीं, फ्यूनेरिया नहीं, क्लेमाइडोमोनास नहीं, पाइनस, ठीक है, पाइनस। ये क्या होगा, जिम्नोस्पर्म में आता है, ठीक है। चलिए 108, resin and turpentine are obtained from, तो पाइनस से निकाला जाता है, ठीक है, तो बी कर लीजिएगा करेक्ट, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर 109, 109 को चेक करिए। In Pinus the pollen grain has 6 chromosomes, then in its endosperm will have, okay, तो इसमें हो जाएगा Pinus the pollen grain has 6 chromosome then it's, अच्छा पॉलन ग्रेन कैसा होता है, हैप्लॉइड होता है भाई, पॉलन ग्रेन हैप्लॉइड होगा, तो एन नंबर कितना है, 6 दिया हुआ है, और एंडोस्पर्म भी कितना होता है, हैप्लॉइड होता है, तो वो भी कितना हो जाएगा, 6 ही हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट जाएगा, सी, ओके, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 110 देखिए, a plant having seeds but lacking flowers and fruit belong belongs to, किससे बिलोंग करता है भाई? 110 का आ, क्या दिया हुआ, seed but lacking flower and fruit, हाँ जिम्नोस्पर्म में नहीं होगा, जिम्नोस्पर्म्स में, ठीक है, क्योंकि इसके पास सीड तो होता है, सीड्स होते हैं लेकिन फ्लावर और फ्रूट नहीं होते हैं। अच्छा टेरिडोफाइट्स क्यों नहीं जाएगा, उसमें उसमें भी तो फ्लावर्स नहीं होते हैं, फ्रूट नहीं होते बेटा, उसमें सीड्स भी नहीं होते हैं, कुछ नहीं, उसमें सीड्स भी नहीं होता है टेरिडोफाइट्स में, मतलब सीड का एक तरह से इवोल्यूशन समझ लो उसको, ठीक है, वहाँ से होता है, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। बट पूरी तरह से सीड वहाँ डेवलप होता ही नहीं है ना, और उसमें मॉसेस की बात करें चाहे फर्न की बात करें, कहीं नहीं, ठीक है। रियल वाली सीड कहीं बनती नहीं है। और जिम्नोस्पर्म में सीड्स अगर बनते भी हैं तो नेक्ड सीड होते हैं, ठीक है। चलिए आगे एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह का देखिए question, a plant in which sporophytic generation is represented by zygote is, तो स्पोरोफाइटिक, हाँ, पाइनस, सेलेजिनेला, क्लेमाइडोमोनास, ड्रायोप्टेरिस। एक सौ ग्यारह का सी करिएगा, क्लेमाइडोमोनास। एक सौ बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, in Pinus oblique gymnosperms comma the haploid structure are, Pinus में हैप्लॉइड स्ट्रक्चर क्या होगा? Megaspore, endosperm and embryo, megaspore, pollen grain and endosperm. हाँ ठीक है भाई, तो 112 का बी, सब क्या होंगे? हैप्लॉइड होते हैं, एन नंबर, ठीक है। 113 का देखिएगा, 113, in Pinus cycas gymnosperms the endosperm is, endosperm कैसा होता है? तो पता है आपको हैप्लॉइड, अगर नहीं पता हो तो जान लीजिएगा, ठीक है, हैप्लॉइड होता है एन नंबर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 114, which one of the following pairs is wrongly matched, इसमें से रॉन्गली मैच्ड कौन से, उसको चेक करना है आपको। तो रॉन्ग चेक करना है भाई, रॉन्ग जिंकगो आर्किगोनिया सही है, बट इसको रॉन्ग चेक करना है तो इसलिए नहीं करेक्ट करना है, गलत माना जाएगा। साल्विनिया प्रोथैलस 114 का ये बी जाएगा क्योंकि ये गलत है, ठीक है, तो इसको करेक्ट करिएगा। ओके, अगर वीडियो अच्छा लगे, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें, ठीक है। बेल आइकन भी दबाएँ और अपने दोस्तों में, अपने लोगों में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you.